So hi everyone welcome back to my channel. तो यहाँ पर मैं आप लोगों को ये वाला लुक पूरा क्रिएट करके स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ। ये मेरे इंस्टा का रील है और आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया इस लुक को और आप लोगों की काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी कि दी हमें बताइए कि किस तरीके से ये लुक क्रिएट किया है। तो यह है एंगेजमेंट विंटर लुक और किस तरीके से मैंने ये किया है, चलिए अपन देख लेते हैं स्टेप बाय स्टेप। और आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं आप लोगों को यहाँ पर पूरा इस लुक को किस तरीके से मैंने क्रिएट किया था वो बताऊँगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो सबसे पहले विंटर में आपको एक बात याद रखनी है कि आपको टोनर अप्लाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। टोनर में आप रोज़ वाटर भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इस टाइम हमारी स्किन बहुत ज़्यादा you know combination होती है और because of the weather बहुत चेंज हो रही होती है। और नेक्स्ट आपको अपने क्लाइंट की स्किन को बहुत अच्छे से प्रेप करना है, यानी कि मॉइस्चराइज़र अच्छे से अप्लाई करना है। Then MAKEUP को लॉन्ग लास्टिंग रखने के लिए काला ना पड़े उसके लिए आप सभी को पता है कि प्राइमर अप्लाई करना वेरी मच इंपॉर्टेंट थिंग है। तो यहाँ पर मैं प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ और उसको अच्छे से मैंने एब्जॉर्ब करा लिया। और यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको भी बताती हूँ जो कि आप राइट डाउन कर लीजिएगा। प्राइमर के बाद मैंने यहाँ पर सीरम अप्लाई किया है। रीज़न बीइंग कि आज हम कर रहे हैं विंटर स्पेशल ये जो लुक है, इसीलिए आपको सीरम इसलिए अप्लाई करना है क्योंकि इवन क्लाइंट की आपकी अगर हल्की सी ऑयली भी स्किन हो तब भी आप प्राइमर ज़रूर अप्लाई करें। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एल ए प्रो का ऑरेंज कलर का कलर करेक्शन जो कि डा मतलब you know हल्का सा ब्राउनिश शेड आता है वो वाला अप्लाई कर रही हूँ। और क्योंकि हमारे ये जो क्लाइंट है इनकी स्किन बहुत ज़्यादा फेयर है बट नीचे के जो डार्क सर्कल्स हैं वो बहुत ज़्यादा डार्क हैं। तो किस तरीके से आप डार्क सर्कल्स को you know इस किस तरीके से हाइड कर सकते हैं, तो आपको हमेशा कलर करेक्शन के लिए डार्क कलर का कलर करेक्शन चूज़ करना है एंड डैब ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करना। कलर करेक्शन के बाद हम यूज़ करते हैं फाउंडेशन और ये है मेरा प्रो फाउंडेशन जो कि फॉरएवर 52 से है और शेड है फोर्टीन नंबर का शेड है। ये नया लॉन्च हुआ है और चूँकि यहाँ पर हम engagement MAKEUP कर रहे हैं और विंटर्स में सबसे बड़ी बात ये होती है कि MAKEUP ना ग्लॉसी नहीं लगता है, तो ये फाउंडेशन एक तो फुल कवरेज देता है और अगर आपका लो बजट है तो आप क्रायोलान की सुप्रा पैलेट भी यूज़ कर सकते हैं, बट आपको देखना पड़ेगा कि आपका क्लाइंट किस हिसाब से आपको you know पे कर रहा है और उस हिसाब से आपको you know foundation या बेस बनाना पड़ेगा। अब मैंने ये एक बार फाउंडेशन पूरे फेस पर उनके लगा लिया, उसके बाद मैं अगेन जो मेरा डैब ब्यूटी ब्लेंडर है उससे ब्लेंड कर रही हूँ टैप टैप करके। अगर आप मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मैं बता दूं कि मैं पार्लर से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें इस चैनल पर लेकर आती रहती हूं और अगर आपको फ्री में ऑनलाइन घर बैठे पार्लर सीखना है तो आप मेरे इन क्लासेस को देखकर you know makeup artist बन सकते हैं। अदरवाइज़ आपको अगर पार्लर से रिलेटेड कोई और भी चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें भी you know time to time आती रहती हैं। मेरे जो वीडियोज़ होते हैं वो आते हैं Monday Tuesday sorry Monday Wednesday and Friday. और इसके बाद मैंने ये पूरा ब्लेंड किया अच्छे से।
नाउ मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एन वाई की कॉन्टोर स्टिक because हमारे जो क्लाइंट हैं उनको थ्री डी MAKEUP चाहिए और मैंने आपको पूरा डिफरेंस बताया है कि H D makeup, three D makeup और एयर ब्रश MAKEUP में क्या डिफरेंस होता है। ओके, सो मैंने यहाँ पर उनका फेस को स्कर्व लुक देखने के लिए जॉ लाइन पर इस तरीके से डार्क कलर का कंसीलर लगाया है और उसके बाद चीक बोन्स पे एंड नोज़ को शार्प दिखाने के लिए नोज़ पर हल्का सा मैंने फोर हेड पे भी इस तरीके से अप्लाई किया है। और मैंने कंटूरिंग को ब्लेंड कर लिया डैब ब्यूटी ब्लेंडर से अगेन और उसके बाद आई MAKEUP स्टार्ट करने से पहले मैंने यहाँ पर कंसीलर अप्लाई किया है। कंसीलर आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पर मेबलिन का यूज़ कर रही हूँ। और बेसिकली हम कंसीलर जब भी आई MAKEUP स्टार्ट करने से पहले लगाते हैं उसका कारण ये है कि आपका जो आई शेडोज़ होते हैं उनका कलर एकदम पॉपअप होकर निकल कर के आते हैं और हमारे आईज़ पे कोई क्रीज लाइन डेवलप नहीं होती। और इसके बाद मैं हल्का सा कॉम्पैक्ट भी लगाती हूँ कंसीलर के मतलब ऊपर, जिससे कि हमारा कंसीलर वहाँ सेट हो जाए। Then मैं आई MAKEUP स्टार्ट करना शुरू करती हूँ। इसी तरीके से अगर आप भी करेंगे तो आपको भी आई MAKEUP बहुत अच्छे से लगेगा। जैसे मैंने बोला कि मैं यहाँ पर कॉम्पैक्ट लगाती हूँ, तो अब मैं यहाँ पर कॉम्पैक्ट लगा रही थी मेबलिन का। नाउ अब मैं स्टार्ट करूँगी। अब मैंने ये हल सबसे पहले जो मैं स्टार्ट करती हूँ वो बहुत ही लाइट कलर लेकर करती हूँ। और मैं यहाँ पर हल्का सा ये जो आपने देखा ब्यूटी ग्लेजेट की पैलेट है मेरी ये, और उसमें मैंने बिल्कुल जो लाइट पिंक शेड था वो लिया अपने आई शेडो के ब्रश में। एंड then मैंने आ, हमेशा आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करती हूँ एंड then उसको हल्का सा ब्लेंड करती हूँ वी बनाने के ऐसे, और गोल गोल करके ऊपर से नीचे तक लेकर जाती हूँ। आई MAKEUP जितना अच्छे से आप देखोगे उतना अच्छा समझ में आएगा। In and out, in and out and then blend. Next मैंने उससे थोड़ा सा डार्क शेड लिया पिंक कलर का, चूँकि हमारे क्लाइंट को इस तरीके की प्रेफरेंस थी आई MAKEUP कराने की और उनकी साड़ी भी पिंक है, तो हमने इसी तरीके का उनको लुक क्रिएट करके दिया है। तो अब पहले हमने मैंने बिल्कुल लाइट पिंक शेड लिया था, then अब मैंने थोड़ा उससे डार्क शेड लिया है और इसको भी मैं अच्छे से इन एंड आउट करते हुए ब्लेंड करूँगी। अब नाउ मैंने बहुत ही जो पर्पल शेड है ये देखिए आप देख सकते हैं, वो लिया और सेंटर पे मैंने कुछ इस तरीके से अप्लाई किया है, आपने देखा। उसके बाद इसको मैं अच्छे से ब्लेंड करूँगी एंड then light shade लिया एंड then उसको मैं you know blend करूँगी। MAKEUP में ऑलवेज़ याद रखें आप लोग कि MAKEUP में ब्लेंडिंग is the key. जितना अच्छा आप आई MAKEUP को ब्लेंड करेंगे या जितना अच्छा आप you know foundation को ब्लेंड करेंगे उतना अच्छा हमारा फाउंडे मतलब बेस और आई MAKEUP निकल कर के आता है। इसी तरीके से ये जो मैंने हल्का जो पर्पलिश शेड था उसमें थोड़ा सा आउटर वी पे बनाया हल्का सा और क्रीज लाइन को कुछ इस तरीके से डेवलप किया। और अब मैं एन के की ये मेरी MAKEUP किट है, इसमें मैंने जो बिल्कुल लाइट पिंक शिमर शेड था, और वैसे मेरा ये शेड ब्यूटी ग्लैजेट की पैलेट में भी था, लेकिन मैंने उसमें से ट्राई करना अच्छा समझा तो मैंने वो ले लिया। अगर आपकी पैलेट में हो तो बिल्कुल लाइट सा लेकिन हल्का सा शिमरी हो तो अच्छा लगेगा।
नाउ अब मैं लोअर लैश लाइन पर भी इसी तरीके से ब्राउन स्मोकी एक्चुअली आपको हमेशा अपने नो अंडर जो ये एरिया होता है ना आईज़ के नीचे, उसमें हमेशा ब्राउन कलर से थोड़ा सा लुक क्रिएट करना चाहिए सो that वहाँ पर स्मोकी सा लुक आता है। और एक्चुअली हमारे जो क्लाइंट हैं वो आई MAKEUP कराते कराते अपर आइज़ का सो गए थे तो उनको थोड़ा जगाना पड़ा हमको। तो एनीवेज तो ये इस तरीके से मैंने यहाँ पर ब्राउन आई शेडो अप्लाई किया है एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से। नाउ मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर का ये जेल आई लाइनर और इसको मैं इसी में ब्रश आता है उसी से, उसी की हेल्प से अप्लाई करूँगी। और जिस तरीके से अपन लाइनर अप्लाई करते हैं उसी तरीके से मैं यहाँ पर लाइनर अप्लाई कर लूँगी। जेल आई लाइनर हमेशा याद रखें आप कि अगर आप बिगनर हैं तो बहुत अच्छा है और इवन जेल आईलाइनर अप्लाई करने बहुत इजी होता है। तो अगर आप बिगनर हैं तो इस तरीके से शुगर का ये आईलाइनर है भी बहुत ज़्यादा अच्छा। और अब मैं यहाँ पर शुगर की पैलेट से ब्राउन्ज़र शेड लूँगी और जॉ लाइन पर, because हमारे क्लाइंट का फेस हल्का सा फ्लफ़ी है एंड चीक बोन्स पर कुछ इस तरीके से you know bronzer apply कर दूँगी। अब आप पूछेंगे कि कंटूरिंग के बाद ब्राउन्ज़र क्यों, बट अगर आपका थ्री डी MAKEUP है तो कंटूरिंग के बाद अगर आप ब्राउन्ज़र अप्लाई करते हैं तो और ज़्यादा अच्छा और स्कल्प लुक आता है। तो इस तरीके से नोज़ को, नोज़ के इधर भी मैं हल्का सा शार्प बनाने के लिए इस तरीके से कर दूँगी। और अब मैं यहाँ पर मस्कारा अप्लाई करूँगी लोअर लैश लाइन और अपर लैश लाइन बोथ पर, दोनों जगह पर। Now eyebrows को फिल करूँगी मिस क्लियर की आईब्रो पेंसिल से और नेचुरल लुक देने के लिए मैं हमेशा ब्राउन शेड ही यूज़ करती हूँ और उसको you know fill करके मैं पीछे इसमें कॉम दिया होता है उसको हमेशा उससे कॉम कर लेती हूँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पर मिस क्लियर का ब्लशर यूज़ कर लूँगी। हल्का हल्का हमको स्माइल करवा के आप देख सकते हैं अभी मैंने लिपस्टिक भी अप्लाई नहीं की है, बट देख लीजिए आपके सामने है कि MAKEUP कितना प्यारा लग रहा है एंड फ्लॉलेस लग रहा है। और इस तरीके से मैंने यहाँ पर ब्लशर अप्लाई कर दिया। अब बारी है हाइलाइटर की। हाइलाइटर हमेशा आपको इसी तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ फ़ैन ब्रश की हेल्प से चीक बोन्स पर जो हाइलाइटर है ये है फॉरएवर 52 का highlighter sun kissed shade and jaw line पे भी थोड़ा नहीं सॉरी चीक बोन्स पे, इसके बाद चिन पे and then tip of the nose पर मैं अप्लाई कर दूँगी इस तरीके से। और चूँकि विंटर है तो विंटर पे हमेशा ग्लॉसी MAKEUP अच्छा लगता है, तो हाइलाइटर आप चाहें तो हल्का सा ज़्यादा भी कर सकते हैं। और हमने आई MAKEUP को कंप्लीट कर लिया है विथ फेक आई को अप्लाई करके। एंड यहाँ पे मैं हल्का सा डार्क ब्राउन शेड लेकिन ग्लॉसी में अप्लाई किया है और आप छोटी सी बिंदी लगाई है। अब इनका फाइनल लुक आप देख सकते हैं और ये देख सकते हैं आप, ये है इनका फाइनल लुक। और हमने अपने हेयर स्टाइल करके साड़ी पहना के बहुत अच्छे से उनका लुक क्रिएट था। अगर आपको पिक्चर क्वालिटी और ज़्यादा अच्छे से देखनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें, वहाँ पे इनके सारे पिक्चर्स अपलोडेड हैं। और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोज़ देखने के लिए मुझे ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so very much for watching. Bye bye, take care.